एक नया देश बना दे अलपाइन कंट्री चार चीज़ों में क्या-क्या दो चीजे पढ़ाई और दूसरी पीस तो तीन चीजे और क्या रह गई खाना जब इस देश में देश के राज्य परजा को तु बताएगा पहले परदान मंत्री वन्या कुछ बताई नहीं रहा देखो भाई सुनो चलिए आगे करते हैं आज ए बी ए भी फाइफ एल पर याद देखो स्लेवर्स और सेड्यूल स्कूल थोड़े नहीं समझना जरूरी है ना समझ में आना जरूरी है एस कंपेर टू फटाफट से करा दू कोई फायदा नहीं है वैस पर थियूरी समझ में आई ना तुम लोगों अरे आया कि नहीं आया चृण च्षे का सीन क्या बनता था किया से स्प्लिट करते थे चार चार को क्या बनता था और यह अबाव और जब रखो गे तो यह कितने लिकी पे आएगा स्क्क्वेर में कितने पर आएगा दोने किते हैं सेवं अब तुम्हारे मर्जी चलेगी कहीं पर भी कुछ मी रखदो तुम्हारेमर्जी कोशिश यह करना कि लो सन पी घर को अबाव और बिलो रखना क्योंकि यह भी नंबर identifying इंगल कितना है यह भी अंगल बोट पीया है अब हमारे पास कितनी चीजे बची टोटल कितनी चीजी थी पांच और एक है ना चार तो मैंने पोंड रख गया अचे एक क्या रह गया बच्चे और एक क्या रह गया गया और रह गया अब क्या होगा बोलो अबाव क्या रखना है बॉन्ट बिलो क्या रखना है कहीं पर रख सकते हो उपर नीचे अच्छे बताइए इसमें इसको क्या बोलते थे एक है जैना ऊपर पिरामिड नीचे पिरामिड पिरामिड मिलके एक होगी किसकी इसमें अच्छा मोलेक्यूल जमेट्री के लिए याशेप के लिए के लिए याश्मनी बोलता है ना इससे तेज बाद हुनी चीज अभी बच्छो कि अगर अश्मनी के बाद मेरे पास आ गई तो तुम सब पिटोंगे ठीक है अब इसको नीचे लपेट दिया कुर्सी के नीचे दबा दिया इसे लफन कर दिया कि खटम कर इसको बहुत बोलता ह कि छुपाया है है कि अधरी क्या बाती इसमें तुम्हें लोन पेर जैसे छुपाया यह कैसे दिख रहे आपको स्केर कैसे दिख रहे यह तुम्हारे चेहरे इसे हस्मुक चेहरे हो तुम सब कि यह देखो यह पिरामेट बना के नहीं बना स्क्वेर यह पता नहीं क्यों से थे हो दिया यह बताया स्क्वेर यार बहुत मुश्किल काम है कभी-कभी मैं सोचता हूँ के बच्चों को समझाना आने वाले टाइम में बहुत दिक्कत वाली चीज़ देंग हर चीज नहीं है कि पिरामेटल बन गया यह बाए पिरामिडल क्योंने लिखा प्यामेट से उपर ऊपर है नीचे लोन-प्यर को छुपाना था लोक्ता हेड् 25L अरे हुआ के नहीं हुआ है अच्छा सिमिलेशन की तुम्हें ज़रूत है या आप तुम्हें समझ में आ जाता है डिखाओ मैं फिर भी सिमिलेशन में एक बार देखना ज़रूरी है जब तक उसमें दिखाता हूँ उसमें लेकर आता हूं उससे पहले जिनका हो गया है एक् तो टेस्ट पेपर ले जाओ और करके लिया ना इतना काम तो कर लोगे ना टेस्ट पेपर जरूरी है बी आर मैं एक बार यह लिख देता हूं बी आर एफ फाइट कभी कभी तुम लोगों से डर लगता है मुझे इतने मासूम चैरे के पीछे ना इतनी गहरी आवाज होती है अभी मेरा हुआ नी था पीछे कर दे वर्ना गोली से उड़ा दूंगा है ब्रोमीन वी आरे फाइफ इससे सिमिलर एक्जाम्पल है अ पर जो बनाओ राइगchlossen अब इसमें बताओ इस शरकर को बनाने जाने के लिए लिए एक इनक्सर कितने अलक्ट्रण क्या वशक्था पड़ी हो एक यापास कितने हैं 25 प्号 कितने हैं सात्थ उसके आउड्रमोंस में कितने होने चाहिए कितने थे और बोंड कितने बनाए उसे पांच ऐसे बनेगा बिल्कुल जल्दी से बनाओ फटाफट से आप लो तब हमेशा अपने आप से कंपेर करो यार मिरको जो चीज कल आती थी क्या उससे बैतर चीज़े याद है के नहीं है अभी तुमने टेस्ट दिया तुम्हें टेस चक्ता नहीं है आपको बस खुद से है क्या आप लोग हमेशा खुद से कंपेर करिए कि मेरे पिछले टेस्ट में कितने नंबर आये थे और अब कितने आए हैं कहने का मतलब यह है यहां पर कितने बोंड से बताओ पांच और एक क्या था हमारा यह कैसा बन गया है यार यह यहां पर है यह प्लेन हो गया और यह अब आउदा प्लेन हो गया और यह क्या नाम आएगा मॉलिक्ल जुमेट्री क्या आएगी इलक्ट्रोंड जुमेट्री आएगी बोंड एंगल क्या होगा नाइंटी से थोटा लग हो जाएगा कि रिपल्शन ग्राव है कर लेंगे अभी फटावच से चले फटावच से अब मुझे यह आगया आप लोगों समझ में नेक्स इस यह जारा फाइब भी बना लिया आप मिरको पता है रिव्यू कैसे मिलते हैं अब यहां पर सबके तुमारे सबके चाहरे मुझे यहाद है कौन किस दिन नहीं आता है इसके टैस्में नहीं आते हैं तुमारे एक्स्पेशन से मुझे पढ़ा जाते है कि इस बच्चे को समझ नहीं आया और इस बच्चे को समझ आ और जब आपको समझो में इतना मेरे को जब भरोसा कब हुआ जब खुद पे जब मेरे पास कोई नालायक बच्चा आया बिल्कुली नालायक एवरेज से भी विलो जिसके अंदर बिल्कुल भी ऐसा समझ लो कि उसको यह तक नहीं पता आज भी बार्मी में एक आदा बच्चा पढ़ा उसको यह नहीं पता होता है कि कारवण के चारभूं बनाये जाते हैं उसको यह भी पता होता हुझा को एक-ड़ी करके बता देना बीचे सір यह राम लिख के बता दे है एक सिंगल बच्छा बता देना अपने लावल पर बहुत मैनत करता है जितनी उसकी capacity है ना समझने की वह बहुत मैनत करता और यह बात मुझे पता है पर मैं फिर भी तुम लोगों को डाटता रहता हूं कि नहीं तुम मैनत नहीं करते हो तुम टेस्ट में नहीं यह प्रेशर जो मीठा मीठा प्रेशर है यह जरूरी है ठीक है क्योंकि अगर ज्यादा प्रेशराइज कर दिया तो दिक्कत हो जाएगी कम प्रेशराइज किया तो यह दिकत देगी अब आप तो प्रेश तुम लोगा चार बॉंड पर को बना तून नहीं आया समझे अंगा चार पर और से पहले स्क्वेर अबाव एंड बिलो देखो मैं नहीं यहां पर क्या करता हूं यह स्क्वेर बना दिया मैंने और उपर क्या कर दिया लोन पेर अब हमारे पास ने बच्चा आता था दीएवी का दीप कुमार अब नहीं आता है अब वो अचानक से एक दिन आएगा अब वो यह सोचेगा कि मुझे सारे ज्ञान बर्दक चीज़े ना मेरे दिमांग में आज ही कुछ है पॉसिबल है क्या 90% कोंटर्बिशन तुम लोगों का है कि तुम रेगुलर रहते हो और इसके लिए रोज जब तुम यहां से चले जाते हो नो तुमारी जो चर्णों की धूल उसको नमन करता हूं कि यह बच्चा आज आया था इसने मेरा दुख कम किया है अब बस कर ना लाएगा हर चीज में इसके जुमेट्री क्या है अब बस है ना लाएगा अब गंदा इंसान इलक्ट्रों जुमेट्री क्या है जरूरी है और फिर यह एक्स्ट्रा चीजे क्योंकि सिर्फ ग्यारवी बारवी में पढ़ रहे हो ठीक है उम्र का भी थोड़ा दोस्त है यह सारी चीजे अब मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है कि जितनी चीजे मुझे नहीं पता है ना उससे जादा चीजे तुम लोगों ने मुझे सिखा दी है और अब सब्सक्राइब का हाल है उसमें तुम मुझे प्रो कर दोगे क्योंकि यह प्लेन बना हुआ है अगर में लोन पेर को रखता तो वह प्लेन भी नहीं बनता कुछ अजीव से से बन जाती है इसलिए हम क्या करके लोन पेर को अबावर बिलो रख सकते हैं क्योंकि एंगल 90 पांट छे साथ आए एक्जामपल नोगल गैस का लेना पड़ेगा और उसके साथ XCF4 बिल्कुल होता है पी ब्लॉक में 12th क्लास में जब जाएगा तू तब समझेगा पी ब्लॉक से यह डादिया बताओ लेकिन जे और नीट में है नीट में दो पेपर मतलब कैसे हैं दूसरा पेपर किसी इसका है अच्छा दो बार दो पेपर नीट दो बार रही थी अभी तो कन्फर्म नहीं हुआ है अच्छा मैं नीट से ना तुम्हें यार मैं एक चीज़ बताना भूल गया तुम लोगों को पात सितंबर को इचर डे वाले दिन हमारी जो पेरेंट कंपनी आए जो सक्षम उसने एक वेबसाइट लॉंच करी है उसमें नीट के जे के और सी उईट के नर्सिंग से लेके कोई बीट्वेल के बाद जो एंटरंस करोगे उसका एक सब्सक्रिप्शन आया हुआ है और उसकी प्राइजिंग जो है अभी डिसाइडेड है मेरे ख्याल से ऐसी कह रहे है दो हजार कुछ है तो डिस्काउंट डिस्काउंट देके यह पंद्रह सो या हजार तक की रेंज में पढ़ेगा वो शायद एक साल के लिए रहेगा या दो साल के लिए मैं आज बात होनी जैसे वैस्पर थेओरी करें उसमें तुम्हें दिक्कत आगी है तो वो तुम्हें उसके अंदर AI बिल्ट है आटिफिशल इंटेलिजन्स वो तुमारी आइडी से यह जज़ करेगा कि कौन से कौश्चन तुमारे गलत हो रहे है उस टॉपिक के कौश्चन तुमें ज्याद कर सकते हो तो वह एक साल या दो साल का है जो भी पूरी डीटेल है में तुम लोगों बता तुम्हें बना लिया अब तुम प्रो हो गए हो है ना बैस पर थेओरी के अंदर लोन पेर स्पेर प्लेइनर सिमिलेशन दिखाने की जुरत है क्या आ गया समझ में तो यह है वेस्पर थेओरी हैंडिंग आ रहेंगे वेस्पर थेओरी वैलन से लेक्ट्रोन पेर रिपल्शन के मैंने आपको बताया तो जो हमने कर रहा है वो एक लेयर थी अब हम प्रॉपर नोट्स बनाएंगे इसके वेस्पर थेओरी तो हम नोट्स की बात कर रहे थे नोट्स देखे वड़ाबर से आप लोगों को यहां से बना लेना है मैं एक चीज रिपीट कर देता हूं हलाग कि यह सारी चीज़े हम पहले भी पढ़ चुके हैं तो बहुत आसानी पहले रहे आपके लिए जो लुइस कंसेप्ट था वो अनेवल टू एक्स्प्लेंड शेप ऑफ दा मॉलिक्यूल या जो लुइस कंसेप्ट था उसने शेप के बार में जिक्र नहीं किया था हां यह बता जाते कि कोंसा पॉंट कैसे बनेगा और कितने लोन पेर्स बचेंग लेकिन इसको प्रपोज किया था और इसके बार में इसने जिगर किया था और वैलेंट शेल ऑफ दी आटम्स फॉर्दर उसको डबलब किया और डी डिफाइन किया बाइद नाय होल्म एंद अग्लाइसिपाइन में नाइंटिंट इसके में में फीचर की तरफ तो पहला फी शेवली देट अब दूसरी बड़ी बात अगर आगर आम बात करें तो देखे यहां पर शाहिद आपको दीखे ना तौ मैं इसी से ले ले लेता हूं दुबारे से देखिए कहते रहा है कि पेर्स ओफ एलक्ट्रों इंदी वैलेंट शेल रिपल इंच तर एक दूसरे को रि बाते हैं इस पर आगे की तरफ और अगला जो पॉशुनेट ने कहता है कि मल्टिफल बॉंड को आपको ट्रीट करना एक सिंगल इलक्ट्रों पेर की तरह आप उसे बोल सकते हो डबल बॉंड को आप सिंगल करोगे एक जापल की तरू मैं बताऊंगा उससे पहले कि जब द यह ऐतरी होने वाली इस आप यह शायद है जिसमें लों प्रकाशन जादा दा एक है अप्सक्राइब कर दो दो यह में पर लीट्ज। अगर इसे अगर यह प्रॉपरली नोट्स में समझे तो दिखिए मैं नोट्स पननाएं यह आपको स्क्रोल कराव ओगा इस इसी वीडि आग शेप आग तो वाँ से आप जरूर आना थाओ निया थे तर यह था दो प्रेट प्रेच थेंपलन थे इंसेल्स अज फार अपार्ट अस पॉसिबल इन पेस में पार तो आप सीधर मिनिम्मम पीलशन को बिएंग सेट आपने में मिनिमम एर्जी घंग लोहीं यहांने कि शेबलेटी जोहीं मालेट में कि इस पर प्शॉल जोहीं चाएं थैंड गुंभा लाकरों बीच आइव बात टूब बात चौन फेल टेफेल के पेल इद आव पना बेन अम्बर वस इन ये एक लाग्यक्रों तू पहले इन पहले और दिया कुपी वो प्यूपन आपके सेकेंड ऑग आते हैं अगले पॉइंट पहले कीता है कि सेंट्रल एटम को अगर आप स्पेर मानोगे तो उसके सर्फेस पे एलेक्ट्रोन होगा एलेक्ट्रोन के क्लाउड्स होंगे मल्टिपल बॉंड ट्रीटेड़ वही सेम बात है क्या रहा है कि तो और मोर तो इसमें से एक कंसिडर करा जाएगा तो सेमी है तो आप वहां से भी सकते हो यह रिपल्शन बताया गया कि लोन पर लोन पर रिपल्शन जो है वह जादा होता है ऐस कंपेर बॉंड प्यार से सब्सक्राइल विए रिखलो तो रागिलर साप में और सेम होते हैं और डिस्टॉर्टटर में एक लोन पर ओगार एंगल सेम सेम नहीं होती है जिसका जिक्र आग तेप में है अरे एक बार ना तुम लोग एक काम करो वह लिख लो रेगुलर जुमैट्री रेगुलर जमेटरी क्या अरे बाज नहीं बस बिल्कुल भी रेगुलर जमेटरी में आपको यह देखना है सारे एंगल सेम होने चाहिए सारे बॉंड लेंथ सेम होनी चाहिए ठीक है एक्जाम्पल के लिए सेम होने एक्जाम्पल के लिए सफग्स सल्फर के पास कितने होते हैं तो इससा स्ट्रक्चर बता सकते हैं कोई बच्चा बोलो ओक्टाहेडरल वेरी गुड तो यह जो ओक्टाहेडरल बनेगा इसकी सारी बॉंड लेंथ एक्वल है या अनीक्वल है सबकुछ इक्वल होने की वजह से यह जो शेप है वो बन जाएगी आपकी रेगुलर यहां पे जो जुमेट्री आएगी उसका नाम होगा ओक्टाहेडरल शेप भी वही होगी और इसी को हम रेगुलर जुमेट्री बोलते हैं जल्दी से लिखी है यह रेगुलर जुमेट्री क्या होता है रेगुलर जुमेट्री में सारे बोंड एंगल्स सबकुछ इक्वल होता है अग्याग वैसे तुम लोग अभी बहुत सारा इंस्टाग्राम यूटूब इन सब चीजों पर बहुत सारी चीजित तुम सीख चुके हो गया ना तो तुम्हें यह बात तो पता चल गया हुआ कि यह सारी चीजित इतनी जरूरी नहीं और इसको पूरा करने के लिए इतनी एफर्ट्स की जरूरत नहीं है अगर हम अपना करियर बिल्ट अप कर ले तो मिल गया ना सभी को असाइमेंट बताओ अब जैसे सीमा का एग्जामपल ले या उसका बताओ तो ऐसे लोगों के लिए सभी को मिल गया नहीं है कि ऐसे उनका कोई करियर नहीं है और फिर वी देखो क्योंकि वह फेमस हो गए तो लोग उसे जोब ओफर कर रहे हैं एक कोई गुजरात का था उसने ओफर किया कि पचास पचास जार रुपे की सैलरी पर दूनों को हम काम पर रख लेंगे उनको अपना घर चोड़ना पड़ेगा पताओ गुजरात जाके वह काम कर सकते तो ऐसे यह फेमस हो जाओ या फिर मतलब कुछ बढ़िया करियर तो यह है कि प एक दिस्टोर्टेड एक और होता है वर्ड इसको बोते हैं इस डिम इतनी चीज़े देखनी है कि उसके पास ना अगर एक भी लोन पियर है तो वह इर्रेगुलर है एक्जामपल के लिए यहां पर लिख देता हूं यह बताओ इसके पास एक्जिरोन के पास कितने लेक्ट्रोन होते हैं आठ और बोंड कितने बनाएगा यह चैए एक दो तीन चार पाँच और चैए कितने लोन पियर आगया इसके पास एक लोन पियर आगया टोटल चीज़े कितनी हो गई शाथ यानि कि छै क्या है बच्चे और एक क्या है लोन पियर चैए बोंड पियर और एक लोन पियर कितने हो गई यहां पे सैवन सैवन इलेक्ट्रोन पियर का क्या मतलब है बोलो यार इसका मतलब क्या है पांच और दो पांच और दो का नाम क्या होता था पैंटागोनल बाई भूल गया ना टेबल बनाई है क तो बोलो फट आफट से पेंटागोनल भाए यह क्या है इसकी जुमेंटरी लेकिन इसको जब रियर्रेंज किया गया तो पता यह कैसा दिखे रहे हैं यह कुछ ऐसा दिखे रहे हैं कोई बता सकता है ये किस तरह की शेप बनाई है में है कैसा दिख रहे है आपको लेकिन तुम कहोगे कि इसके अंदर एक यह वाला जो लोन पेर हो कहां है तो लोन पेर को यह लगा देते है ना तो इसका नाम रेगुलर जुमेट्री नहीं है रेगुलर क्यों नहीं है क्योंकि यह कैसा है क्यों है इसके पास क्या गया एक एक भी लोन पियर आ जाए तो इसका मतलब डिस्टॉर्टेड क्या है वह इसका नाम होगा डिस्टॉर्टेड क्या नाम होगा डिस्टॉर्टेड लोग टाइडरल यह इसकी शेप है कि नहीं आई समझ में पक्का ना जो बाते मैं तुम लोगों को बताता हूं यह सिर्फ तुम्हारे और मेरे बीच में रहनी चाहिए है ना कोई ऐसा बच्चा तो नहीं है जो घर पर जाके अपने ममी वापा को सारी बाते बताता है कि आज सर ने डिस्टोटेड ओक्टा हेड्रल में कुछ और चीजें भी डिस्टॉब करके बता दी हैं ऐसा तो नहीं है ना कोई पिछले साल एक बच्चा था 11 प्लास है कहेंगे नहीं पर फिर भी हो जाता है क्योंकि मैं experience कर चुका हूं पिछले बार भी ऐसी कुछ चीजे में बताता था ठीक है अब भी तो मैं तुम्हें कम बता रहा हूं थोड़ी बहुत चीजे और गहरी बाते मैंने बता दी थी अपने बारे में तो उस बच्चे ने घर आज सी से से करते हो यह करते हो ने सारी बर्डिंग वह बोल रहे हैं जो मैंने कलास में बता है मैं इतनी सारी गहरी बाते तो बच्चे के बीच होती है चार को समREE मिया राम के भी कोरता देक बता देज हो तो हर रोज की कि ser ने आज ऐसे बता जाएं तो सर का एक के उसके गर्मी में कमल ओड़ता है वो सारी बाता है एट टू जैड पॉइंट टू पॉइंट इसलिए मैं तुम लोगों कुछ बताता है नहीं दर लगता है ना भाई कि तो यह हो गया सभी का कि इस्टॉर्टेड का मतलब होगा एक लोन पर रेगुलर का मतलब लोन पर नहीं बासमझ में आगी आप लोगों चलिए अभी असाइमेंट का वक्त आ गया है असाइमेंट के कुछ कोश्चन तो मैं करा रहा हूं नोट्स कौन से यही तो है हो तो गया इससे जादा क्या करना है कोश्चन साने चाहिए ना चलो भाई कोश्चन नमबर 29 बहुत ही प्यारा कॉश्चन मैंस दफोल भी है ना पी सी एल एस वेरी गुड़ पी सी एल फाइफ एस बताया है बच्चे ने किस बेसे से बताया है एक्स्प्लेइन भी करेंगे सुनना उध्यान से सुनों बताओ हाँ हाँ नहीं नहीं हाँ तीन और दो असे स्प्लिट कर लिया ठीक है अब क्या बनेगा इससे शेप ट्राइगोनल बाइप पिरामिडर बोलते नहीं हो तुम सब अब तीन वाला एक टूडी का स्ट्रेक्चर बनेगा जो कि क्या होता है ट्राइंगल अब एक अबाव दा प्लेन यह अबाव और अच्छा यह प्लेन वाले कितने कि थे यह जो परपेंडिकुलर होते ही है कितने कि नाइन्टी वाला ज्यादा दूर होगा बोलते क्या थे इसको यह वाले दो कौन से है दो एक्जियल है और तीन यहीं बात पढ़ाई थी कि नहीं पढ़ाई थी पक्का पढ़ाई थी तो बस इसमें पीसियल फाइफ को इस से मैच करोगा अच्छा यह बोंड है या लोन पे है तो यहां पर बोंड ही है जिकर करना दे को त्री एक्विटोरियल एंट्व एक्जियल बोन्स ओके नेक्स इस एक सी अफ्टू बनाय हुआ हुआ आप लोगो ने तीन बनाव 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 को पिन बनाव यह जो तीन लोन पेर है यह कहां पे होंगे ओके ऐसा कोई ऑप्शन क्या लग रहा है पी वेरी गुड एक्सी एफ्टू एक्सी एफ्टू में एक्जिनोन के पास आठ एलाक्ट्रोन्स होते हैं बोन्ड यह दो ही बनाएगा अबाव एंड बिलो मैंने बताया था जो छे लेक्ट्रोन्स में बच गए हैं पीछे आप देख सकते हो उसे आप एक्टूरियल पे रखना क्यूंकि वहां पे रिपल्शन सबसे कम होता है तो यहां पे आप लिखोगे अजि त्री लोन पेयर आक्क हां पे ट्रीकुर्टोरी प초 प्रेन लोकरेशन में vielen फ्रीजियल फ्री फेल्τεरmeter गोडेट ऐट गोड़े और वर्विक्तियल थे स्थियल प्रियह और आधाईर बढ़ी अगblackफिव रोटीए किस से एकमट्रों में प्रिक मैं चंबोडी offic एस एफ पूर कि सी सो वेरी गूड एस एफ पूर में सी सो से बनेगी बहुत बढ़िया बहुत अच्छा यह हो गया सपी कहां अच्छा चलिए आगे ऐसे फोर में साथ सब बना लो आप अपने एसे फोर में सी सो प्राइब हो टीन चार एक यहां एक यहां चार बोड़ पेर हैं दो एक्जियल पे हैं यह वाले और वह एक्जियल पर एं यह एक्जियल हो गया यह एक्जियल हो गया ऐसा कोई ऑप्शन दो एक्जियल और बाकी जो बचिया वह तो करिया लोगी हो जाए गारma के नहीं हो गया चलिए, question number 22, question number 22 भी कर लेते हैं, 22 में एक SF-4 है, 22 हो गया, SF-4 हमने यही पर बनाए, इसका यूज़ कर लेंगे, SF-4 में loan pair कितने हैं, loan pair की संख्या एक है, इसने हम से पूछा भी loan pair है ना, Molecule shape of SF-4, CF-4 and XEF-4 are the same, 201, इसके पास दो थोड़े होते हैं, कितने होते हैं, SF-4 के पास एक loan pair है, और दूसरा option क्या है, CF-4, CF-4 बनाओ यहीं पर, CF-4 बनाना आता है, CF-4, इसके पास एक loan pair है, यहां पर लेग देखा, बनाओ, बनाओ, CF-4, CF-4 में एक carbon है, टेट्राइडल बन जाएगा, है ना, क्या इस पर loan pair है, तो इस पर loan pair की संख्या कितनी लिग दोगे, और एक है, CF-4, बनाया था हमने, CF-4 में क्या होता है, बच्चा, ऊपर नीचे क्या रखना है, बोलो यार, यहां पर loan pair रखा, और plane हमारा, इसकी शेप का नाम बताएगा बच्चा, square, planar, और वैसे geometry क्या होगी, octahedral, यह बोल रहाता है, square by piramidal, वो नहीं बोलना है, क्या बोलना है आपको, तो इसका सही answer क्या है, अचा इनकी shape अलग-अलग, इसकी shape क्या है, क्या इनकी shape same है, क्या है, अलग-अलग, इसकी क्या बताएथी, C100, है ना, तो इसलिए answer आएगा different, with 1, 0, and 2, दो लोन पियर, है ना, बाइस वे का, बिटा, copy में करो, ऐसे, जब मैं इतनी मैनुस कर रहा हूं, तो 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 आप्शन पे टिक लगा रहे हूं, ना लाइक हो, question number 24 भी कर लेते, question number 24, question number 24 में क्योई बच्चा बताएगा मुझे कैसे क्या करना है, iso structural, heading डालेंगे, iso structural, करा नहीं था, तुम लोगों नहीं, smile please, iso structure लिखेंगे आप लोग, iso structure में क्या होता है, same structure होता है, क्या होता है, same structure, iso structure में क्या होगा, same structure या same arrangement, अच्छा बताओ, किसके, 24 में question में हमें क्या करना, किसके लिए compare करना, SICL4, silicon को जानते हो आप लो, carbon की family से आता है, कितने होते हैं, क्या होते हैं, 4, और chlorine कितने हैं, क्या बनेगी, square, tetrad, क्या बनेगी, square planer जब तक नहीं बनेगा, जब तक loan pair नहीं हो, तो यहां पर क्या बन गया, tetrahydral, तो जो भी tetrahydral होगा, वो match हो जाएगा, अरे हां किना यार, अब यहां पर समझ, यह से अगला structure हमारा किसका है, यह option में किसका option है, हमारा, यह होता क्या है, पता आप लोगों को, क्या बोलते हैं इसे बच्चे, फोस्फेट आएं, बनाओ इसका structure, फोस्फोरस के आउटरमोस में होते कितनी हैं, पाँच, कितने हैं, और oxygen कितने हैं इसके पाँच, चार, एक, दो, तीन, चार, और पाँच, oxygen कितने हैं इसके पाँच, चार, और चार्ज कितना है, अच्च, एक पाँच, तो oxygen के पास बैसे कितने होते हैं, और माइनस लगते ही, कितने हो जाएंगे, साथ, हर्ए एक पर माइनस लगेगा, तो वो साथ हो जाएगा, किनी हो जाएगा, अरे हाँ इसके, ठीक है, अब ये बताओ, कितने उक्सिंट पर माइनस चार्ज लगाया है मैंने तीन पर, ये तीनों क्या करेंगे, सिंगल सिंगल और उपर वाला क्या करेगा, क्यूंकि उसको दो चाहिए ना उसको दो चाहिए, दोनेट नहीं करेगा, यहां पर कोडिनेट, कोविलेंट बना लिया करो, कोडिनेट मत बनाया करो, कोडिनेट जब बनाएंगे बनाएंगे, तो मैंने इसको कैसे बनाया है, किस तरह से अरेंज कर रहा है, तुम्हें समझ में आ रहा है, ये, मैंने बताया था, मल्टिपल बोंड को single bond pair मानोंगे एक दो तीन चार किती चीज़े हो गई चार को क्या बोलते हैं क्या ये टेट्राहेडरल है पक्का है क्या इस पर lone pair भी है क्या ये और ये ISO structural कहे जा सकते हैं क्योंकि question इसको लेके पूछा गया था ये इसके same structure को represent करता है इसलिए ISO structural है B option में कोई बच्चा बताएगा क्या given है NH4 NH4 positive को क्या बोलते हैं बच्चा Ammonium Ion Ammonia नहीं Ammonia NH3 होता है और Ammonium Ion इसकी शेप बना सकते हैं नाइट्रोजन के पास कितने ये तो याद भी होगा एक इसमें कैसा पॉंट मनता था coordinates कैसा पॉंट मनता था X positive को जो देता था और तीन बोर्ण ऐसे थे ये याद नहीं है क्या तुम लोगों क्या शेप आ गई इसकी क्या ये भी same है अरे है के नहीं है इसमें option कैसे दे रखी है अच्छा इस note ओके iso structural नहीं बताना तो ये भी iso structural हो गया क्योंकि structure कैसा आ रहा है same बना लियां यहां तक अरे हां किना यार option c try करते हैं चलिए option c में बताओ क्या है क्या है scl4 ये भी better handle ही आएगा है ना c so q sulfur के पास 6 होते हैं कितने होते हैं तो 4 को bond बना लिया इसने चलो और एक क्या बना लिया ये बनाना आना चाहिए नहीं आया समझ में अच्छा एक बात समझो इसके पास 6 थे ये बत पता है 6 में से 4 तो bond बना लिये और एक क्या है तोटल चीजे कितनी हो गई पाँच पाँच और कैसे रेंज करो के ट्राइंगल अबाओ दा प्लेन और कैसे शेप पागई इसकी नहीं जुमेटरी नहीं सेप सेप देखो एक बात दुबारा कोशन पढ़ना इसमें एक वर्ड यूज करा है इसमें से तुम्हें पादा चल जाएगा इसमें कह रहा है जब भी ISO STRUCHL की बात होना तो MOLLEC MALC J 일이 की बात होगी किसकी बात होगी Electron改 Tanner की बात मैं यहा पर C то लिख रहा हूँ तो मैं क्या लिख रहा हूँ यांनी की क्या लिख रहा हूँ value क्यों जमेंटरी नहीं आई समझ में पका ना पका तो यही एंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्षिन भी ट्राई करें बी ऑप्षिन क्या है बी ऑप्षिन है क्या बताओ अगर सोफोर टू नेगेटिव को क्या बोलते हैं बताइए सलफेट आएन तो मुझे बताओ यह जो सलफे आएन एस को फोर टू नेगेटिव इसका स्क्रूर कैसा बनेगा है कि जैटर हैटरल कैसे सलफर कि है इलक्तरों से दो एक और डबल नीचे ही कर देंगे हैं माइनस टू और यहां पर भी माइनस तू नहीं एक माइनस इस पर एक माइनस इस पर लूट बनाने की अवसकता है समझ में आ जाता है क्या है नाम यहां पर लिख रहे हैं तू कि सारे लिखें तुने भी दख यह भी लिखें तो आसान है नहीं है अले है कि नहीं है यार आइसो स्ट्रक्श्रल के सारे कोशन्स हो जाएंगे आप लोगों बस आपको बनाना है थोड़ी मेहनत करने है कोशन नम 21 करेंगे बोन अंगल का कोशन है ये बहुत ही प्यारा 21 आप लोग क्या करिए 21 के जितने स्ट्रक्श्रस है न सभी के आप पहले न स्ट्रक्श्रस बना लो सबी क्या आप स्ट्रक्चिस बना लो बना लिए 21 बहुत प्यारे बच्चो ना लाइको सारे ओप्षिन एक ही है न वैसे तो आगे पिछिदा रखे है न जैसे एक है हमारे पास भूल गया तुम ने बना लिया गया पी एफ ट्री वही में भूल गया था याद ही नहीं था और एक नारा भी एफ तृआ यह सारे शेप बनाओ इसमें बॉर्ड एंगल बताना है हमें बनासकते कोई बच्चा बना लिया क्या इसका इंतिजार है है हुँ है चलो प्री बताओ बताओ के पास कितने होते हैं सेवन तो सेवन में क्या करें है दो लोन पे रहे है और तीन और दो कितने हो गए पांच पांच को ट्रैंगल रखोंगा इसकी क्या पूछिए इसने एंगल पूछे है पताओ इसमें एंगल कितना थिख रहा है 90 या उसने एंगल पूछा निया पर 90 मुझë दीख रहे है कि नियों इसके पास क democrat कितने है पांच पांच की만ieur यह अंठ पांच है और विव-फांग्य दिमाग लगाओ पांच है, तीन उसने क्या बना लिये, तो कितने बच गए, दो का एक क्या बन गया, तो एक लोन पेर और तीन बोंड पेर, कितने हो गई, चार, तो चार को कैसे रखोंगा, एक लोन पेर, और तीन, नहीं आया समझ में, अच्छा एक और करते हैं इसी तरीके से, बड़ा यह क्या हो गया, इन दोनों को मिला के क्या बन जाएगा, तो नाइट्रोजन, यहाँ पर क्या करेंगे हम, लोन पेर, अभी आए, यहाँ पर क्या आएगा बच्छे, फ्लोरीन, क्या आए यहाँ यहाँ पर, अच्छा, यहाँ पर बताओ, बोरोन के पास कितने हैं, पांच, तीन आउटर मौस में बात कर रहा हूं मैं आउटर मौस में कितने है सिर्फ और यहां पर फ्लोरीन कितने है तो बॉन्ड भी तीन ही बनेंगे तीन का कैसा बॉन्ड बनेगा 120 ये एक सो अच्छा ये भी एक सो सेम सेम हो गया ना यहां confusion हो गया अब मेरी बास सुनो मेरी बास सुनो अरे मेरी सुनो ना लाइको याद रखना bond अच्छिए जाद सबसे जादा आंगल किसका है उसके बाद नाइट्रोजन के बाद उसके बाद 90 तो सबसे कम होगा ना इसका 109, 107 के बीच में होगा अब वो कितना होगा वो पता नी इसका तो हमें पता है 107 और 107 से ये कम होगा हो सकता है 105 हो, 104 हो, जो भी हो और ये 90 होगा, बाद समझ में आगे आप लोगों को, तो ये है सबसे ज़्यादा, फिर ये और फिर ये ये ट्रेंड होनी थी, ऐसा कोई option कर लेंगे इस तरह से आप लोग, ये नोट डाउन कर लिया आप लोगों ने, पक्का कर लिया है, आज के लिए इतना ही अपना बहुत ख्याल रखो, मिलते हैं फिर कल, कल नहीं आना है जब electro negativity ज़्यादा होगी तो bond angle ज़्यादा होगा, 107 है तो 105 हो सकता है 104 हो सकता है, इससे कम होगा, exact value हमको याद इन रखनी, पर ये याद रखना है कि इससे तो कम ही होगा जो भी doubts होगे, हम आपको बताएंगे जो या assignment करके लाएगा उसको notes मिलेंगे classification of elements के हाँ, मतलब परसो कल नहीं परसो हाँ, हाँ, हाँ